bollywood Bharat की एक ऐसी इंडस्ट्री है जो अपनी यूनिक स्टाइल मूवीज़ के लिए पूरी दुनिया में नाम कमा चुकी है। पर जितनी स्मूथ हमें चीज़ें दिखती है, ये इंडस्ट्री शायद उतनी स्मूथली काम नहीं करती। directors मूवी बना तो देते हैं, पर उनके मन में ये बात ज़रूर रह जाती है कि मूवी के किसी सीन, गाने या फिर मूवी के किसी कॉन्सेप्ट पर ही कोई बवाल ना बन जाए। ऐसा ही कुछ हाल ही में हमने देखा सुदीप्तो सेन की मूवी द केरला स्टोरी को लेकर। अब कई सारे धर्म गुरुओं, विशेषज्ञों, नेताओं, यहाँ तक कि कुछ राज्यों की तो सरकारों को तक इस मूवी के रिलीज़ होने से दिक्कत थी। इन लोगों का ये कहना था कि जिस तरह से मूवी में हिंदू लड़कियों का धर्मांतरण दिखाया गया है, वो गलत था और एक विशेष समुदाय के खिलाफ था। खैर, इसका कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। ये मूवी देश भर में रिलीज़ भी हुई और इसने ना सिर्फ बॉक्स ऑफिस पे जम कर कमाई की, बल्कि कई तारीफ़ें भी बटोरी। पर क्या आपने कभी सोचा है कि अगर इस मूवी पर कोई आरोप नहीं लगता या मूवी पर कोई बवाल नहीं होता तो शायद ये मूवी इतनी हिट कभी होती ही नहीं। क्योंकि इस मूवी पर कंट्रोवर्सीज होने से पहले हम में से कई सारे लोगों को तो ये पता तक नहीं था कि ऐसी कोई मूवी बन भी रही है, क्योंकि ना तो इस मूवी को ज़्यादा प्रमोट किया गया और ना ही शुरू में मीडिया ने इसे ज़्यादा कवर किया। इस मूवी को जितना भी promotion और अटेंशन मिला, वो इन सारी controversies के बाद ही मिला। तो क्या मूवीज़ का controversies में आना directors को हेल्प करता है? तो इसका जवाब है हाँ। कई सारे directors तो ये चाहते हैं कि उनकी मूवीज़ पर controversies हो, और ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये कहा है जानी मानी डायरेक्टर दीपा मेहता ने। जब उनसे एक इंटरव्यू में पूछा गया कि क्या ये चीज़ उन्हें परेशान करती है कि उन्हें controversial director कहा जाता है, तो इस सवाल का जवाब देते हुए दीपा मेहता ने कहा कि अब ये चीज़ उन्हें बिल्कुल परेशान नहीं करती। मुझे कई बार controversial director कहा गया है और एक तरह से ये सही भी है। मुझे पहले इससे फ़र्क पड़ता था, पर अब नहीं। इस जवाब में उन्होंने एक और बात कही, वो ये कि मेरी फिल्मों को कभी उनकी मेकिंग के बेसिस पे जज नहीं किया जाता, बल्कि उस कंट्रोवर्सी के लिए जज किया जाता है। वैसे बात तो सही है, जब भी कोई मूवी पर बवाल होता है तो हम में से आधे से ज़्यादा लोग तो सिर्फ ये देखने के लिए जाते हैं कि मूवी में ऐसा क्या controversial है। bollywood में ऐसी कई सारी मूवीज़ हैं जिन्होंने पहले तो काफ़ी क्रिटिसिज्म था, पर जब वो मूवीज़ पर्दे पर उतरी तो उन्होंने बवाल मचा दिया। आइए जानते हैं ऐसी ही कुछ मूवीज़ के बारे में। नंबर वन, कालीचरण।
शत्रुघ्न सिन्हा स्टारर कालीचरण सुभाष घई की एज अ डायरेक्टर पहली मूवी थी। अपनी पहली ही मूवी में सुभाष घई को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा, जब इंडियन सेंसर बोर्ड ने मूवी के कुछ सीन्स को कट करने की डिमांड रखी। लेकिन सुभाष घई ने मूवी के किसी भी सीन को कट करने से साफ़ मना कर दिया। इस लड़ाई में कई सारे directors ने सुभाष घई का साथ दिया और कालीचरण थिएटर्स में रिलीज़ की गई। कालीचरण ने पहले ही दिन दमदार कमाई की और ये मूवी ना सिर्फ़ शत्रुघ्न सिन्हा के करियर की सबसे हिट मूवी बनी, बल्कि सुभाष घई भी इस मूवी के कारण एज ए इन्फ्लुएंसिंग director देश भर में उभरे। नंबर टू, राम तेरी गंगा मैली। राज कपूर डायरेक्टेड राम तेरी गंगा मैली आज तक की bollywood की सबसे हिट मूवीज़ में से एक है। ये मूवी सुर्खियों में तब आई जब लोगों को पता चला कि मूवी की लीड एक्ट्रेस मंदाकिनी का मूवी में एक ऐसा सीन है जिसमें उन्होंने अपनी अपर बॉडी को एक्सपोज किया है। इंडियन सिनेमा में ऐसा पहली बार था कि किसी मूवी में ऐसा कोई सीन दिखाया गया हो। कई लोगों ने इस मूवी का विरोध किया और इसे बैन करने की डिमांड की गई। पर जब ये मूवी थिएटर्स में लगी तो इसने कमाई के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए। नंबर थ्री, बैंडिट क्वीन। हम में से फूलन देवी को कौन नहीं जानता? बैंडिट क्वीन के नाम से फ़ेमस फूलन देवी की ज़िंदगी पर जब ये मूवी बनी, तब इसका बहुत विरोध किया गया। विरोध का कारण था मूवी में दिखाई गई एक्सट्रीम वायलेंस और बोल्ड सीन्स। पर जब इस मूवी को रिलीज़ किया गया तो इसे बहुत अप्रिसिएशन मिला। नंबर फोर, जोधा अकबर। इस मूवी को आज भी ऋतिक रोशन और ऐश्वर्या राय की अमेजिंग केमिस्ट्री के कारण याद किया जाता है। 2008 में इस मूवी के रिलीज़ होने से पहले राजपूत समाज ने इसका जमकर विरोध किया। डायरेक्टर आशुतोष गोवारिकर पर यह आरोप लगाया गया कि उन्होंने हिस्ट्री को अपने हिसाब से तोड़ मरोड़ कर दिखाया है और इनिशियली इस मूवी को राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और उत्तराखंड में बैन भी किया गया। हालाँकि बाद में इस बैन को हटा दिया गया और ये मूवी एक ब्लॉकबस्टर साबित हुई। Number five, the dirty picture. Vidya Balan starrer ये मूवी आज तक controversies से घिरी हुई है। जब इस मूवी के गाने और पोस्टर्स रिलीज़ किए गए तो लोगों ने इस मूवी का जमकर विरोध किया, पर भी रिलीज़ होने के बाद कई लोगों द्वारा देखी भी गई। Number six, oh my God. Akshay Kumar और परेश रावल की इस मूवी के खिलाफ कई सारे संगठनों ने प्रोटेस्ट किया। जब मूवी का ट्रेलर रिलीज़ किया गया तो लोग इस बात से काफ़ी नाराज़ हुए कि इस मूवी में हिंदू धर्म गुरुओं और देवी देवताओं का अपमान किया गया था।
पर जब ये फ़िल्म रिलीज़ हुई तो इसने साबित कर दिया कि ये मूवी किसी धर्म या भगवान के खिलाफ नहीं बनाई गई थी, बल्कि धर्म के नाम पर हो रहे अंधविश्वास के खिलाफ लोगों को जागरूक करने के लिए बनाई गई थी। इस मूवी ने बॉक्स ऑफ़िस पर बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दी और इसका पार्ट टू भी जल्द रिलीज़ होने वाला है। नंबर सेवन, गोलियों की रासलीला रामलीला। संजय लीला भंसाली का नाम देश के सबसे बड़े directors में गिना जाता है। 2013 में आई उनकी मूवी गोलियों की रासलीला रामलीला का नाम पहले सिर्फ़ रामलीला था, पर देश भर में कई हिंदू संगठनों ने इसका विरोध किया, क्योंकि रामलीला भगवान श्री राम के पूरे जीवन को कहा जाता है। ना तो इस मूवी का भगवान श्री राम से कुछ लेना देना था, और इस मूवी के कंटेंट को भगवान श्री राम के नाम के साथ जोड़ना उनका अपमान होता। बाद में इस फ़िल्म का नाम रामलीला से बदलकर गोलियों की रासलीला रामलीला रख दिया गया। नंबर एट, पद्मावत। चित्तौड़ की रानी रानी पद्मावत के जीवन पर बनी इस मूवी की शूटिंग के दौरान कई बार इसके सेट को तोड़ा गया। यहाँ तक कि मूवी की लीड एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण को फिजिकली हार्म करने की धमकी तक दी गई। मूवी का विरोध करने में सबसे पहला नाम था करनी सेना का, जो कि एक राजपूत संगठन है। इस मूवी का विरोध ना सिर्फ़ करनी सेना ने किया, बल्कि जयपुर की रॉयल फैमिली ने भी इसका विरोध किया। करनी सेना का कहना था कि मूवी में रानी पद्मावती को बैड लाइट में दिखाया गया है। विरोध के चलते करनी सेना ने 1 दिसंबर 2017 को भारत बंद का ऐलान भी किया था। फ़िल्म में रानी के सबके सामने घूमर करने और कपड़ों पर सवाल उठाए गए थे। दिव्या कुमारी, जिनके दादा जयपुर के आखिरी राजा थे, उन्होंने अपने एक स्टेटमेंट में कहा कि राजस्थान की महिलाएँ इस मूवी से काफ़ी अपसेट है, क्योंकि रानी, जो कि त्याग की मूर्त है, उन्हें इस मूवी में गलत तरीके से दर्शाया गया है। मूवी के रिलीज़ से पहले डायरेक्टर संजय लीला भंसाली ने एक वीडियो जारी करके इस पर अपना क्लैरिफिकेशन दिया, पर मामला यही नहीं थमा। रिलीज़ से पहले राजस्थान के कोटा सहित कई सारे शहरों के थिएटर्स में तोड़फोड़ की गई। फाइनली मूवी के कुछ सीन्स को डिलीट किया गया और इसका नाम पद्मावती से बदलकर पद्मावत रखा गया। ये मूवीज़ थिएटर में लगी तो एक ब्लॉकबस्टर साबित हुई और फ़िल्म के सभी एक्टर्स को इसके लिए अप्रिसिएशन भी मिली।
Number nine, Sacred Game season two. Sacred Game season one की अमेजिंग सक्सेस के बाद जब सेक्रेड गेम सीज़न टू बनाया गया तो लोगों ने इसका विरोध किया। शो में सैफ अली खान ने एक सिख का किरदार निभाया था और शो का एक सीन ऐसा था जिसमें सैफ अली खान ने सिख धर्म के पावन माने जाने वाले कड़े को उछाला, जो सिख समुदाय के लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंचाने वाला था। नंबर टेन, लक्ष्मी। 2020 में रिलीज़ हुई अक्षय कुमार की movie Laxmi superhit Tamil movie Kanchana का रीमेक थी। इस फ़िल्म का नाम पहले लक्ष्मी बॉम्ब रखा गया था, लेकिन इसके रिलीज़ होने से पहले फ़िल्म के डायरेक्टर राघवा लॉरेंस के खिलाफ एक कंप्लेन की गई, और वो इसलिए क्योंकि मूवी का नाम हिंदू धर्म के लोगों को ठेस पहुंचाने वाला था। माता लक्ष्मी के नाम के साथ बॉम्ब जैसे शब्द का यूज़ करना उनका अपमान माना गया। इसके बाद फ़िल्म के मेकर्स को मजबूर होकर इसका नाम लक्ष्मी बॉम्ब से लक्ष्मी करना पड़ा। बाद में इस मूवी को डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज़ किया गया और इसमें अक्षय कुमार के रोल को काफ़ी सराहाया भी गया। Number eleven, the Kashmir Files. Nineties में कश्मीरी पंडितों पर हुए अत्याचार पर बेस्ड इस मूवी में काफ़ी बेबाकी से कश्मीर के सच को दिखाया गया था। कैसे स्टूडेंट्स का ब्रेन वॉश किया जाता है और उन्हें अपने ही देश के खिलाफ खड़ा कर दिया जाता है। इस मूवी पर मुस्लिम समुदाय ने जमकर नाराज़गी जताई। इस मूवी को बैन करने की भी काफ़ी कोशिश की गई, पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मूवी रिलीज़ भी हुई और इसे कई सारे अवार्ड्स भी मिले। यहाँ तक कि हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी इस मूवी को सराहाया। खैर, ऐसी मूवीज़ की लिस्ट इतनी छोटी नहीं है। ऐसी बहुत सारी मूवीज़ है जिन पर controversies हुई, पर ये कुछ ऐसी मूवीज़ की लिस्ट थी जिनका कंट्रोवर्सी में आना directors के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हुआ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इस बारे में आपके क्या विचार है ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ये चैनल नया है और इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगी है, इसलिए प्लीज़ सब्सक्राइब।